थी के आप कैचे नमस्थकार दोस्तों स्वागते का से इन चाथ में तो यह वाला टेलीग्राम जरूर ज़ाइं करना बहुत ज़रूरी है साघी नमस्थीप्रदेश की सभी परिच्छां के लिए यह यूपी जीके उत्तर्ब्रदेश समान ग्या नहीं यह यूपी PCS का जो PCS exam है प्लस जो ROYARO वाला exam है प्लस UPTET exam है UPCCC के जितने भी exam है UPSI है UP Constable है उत्तर प्रदेश की सभी परिच्छाओं के लिए इस सीरीज है UPGK यह latest है updated है विल्कुल अभी तक पूरा update कर लिया गया है सारा data इसमें विल्कुल to the point specific है यह उत्तर प्रदेश के exam कोई भी exam की तहरी आप कर रहे है उत्तर प्रदेश के चाहे आप उत्तर प्रदेश के हो चाहे उत्तर प्रदेश के बाहर के हो अगर आप लोग allowed है eligible है और उत्तर प्रदेश की exam की तहरी कर रहे है यह वाली सीरीज जरूर देख लिएगा complete comprehension सारी चीज़े मिलेंगी part wise है इसमें ठीक है तो यह UPGK की इसकी playlist भी वीडियो की description में दी हुई है UP current affair भी हम time to time देते रहते हैं उसकी भी playlist वीडियो की description में दी हुई है हम अपनी सीरीज को जो की UPGK English की सीरीज चल रही है उसको यहाँ पर continue करेंगे और next setting को देखेंगे यहाँ पर उत्तर प्रदेश से related जो present appointments हैं उसके बारे में जो important facts हैं वो यहाँ पर रखे गए हैं तो यहाँ पर सबसे पहले name of post बताई जाएगी फिर व्यक्ति का नाम बताया जाएगा फिर उनकी ranking बताई जाएगी number बताया जाएगा according to person उसके बाद जो है order according to number of tenure और के इस party से related है तो सबसे पहले chief minister जी की बात करेंगे योगी आदित्यनात जी है और इनका जो number है according to person 21st है और according to number of tenure बोला जाए अगर दॉक्टर दिनेश शर्मा है दोनों ही BJP से related है गवर्नर की बात करें तो यह आपकी श्री मती जो है आपकी आनंदी बेन मफत बाई पतेल है 28th number की है यह आपकी according to person और BJP से related है speaker of the assembly जो है श्री हृदय नरायन दिक्षित है 17th number के है यह आपके व्यक्ति के हिसाब से 22nd number के है आपके tenure के हिसाब से BJP से related है principal secretary of legislative assembly की बात करें तो mister प्रदीप कुमार दुबे है आपके इटावा उत्तर प्रदेश से related है इसके बाद chairman की बात करें अगर legislative council की तो कुवर मानमेंदर सिंग हैं यह 13th number के है परसन के हिसाब से और SP से related है समाजवादी party से leader of the opposition party की बात करें legislative council है council की बात करें तो mister एहमद हसन है principal secretary of legislative council की बात करें तो राजेश सिंग जी है डॉक्टर राजेश सिंग है और इसके बाद leader of opposition party legislative assembly की बात करें तो स्री गोविंद चौधरी है ना श्री राम गोविंद चौधरी है यह आपके गोसाईपुर district बल्या से related है chief secretary की बात करें तो आरकेट तिवारी जी है और DGP जो है आपके हितेश चंद्र अवस्थी है chairman जो है आपके UPPSC के वो संजय श्रीनेथ है chairman जो आपके UPPSC के है प्रवीन कुमार है और chairman higher education service commission के डॉक्टर इश्वर सरन विश्वकर्मा है और आपके chairman है secondary education service selection board के विरेश कुमार है state human rights commission की बात करें तो जो आपके justice S. रफत आलम है आपके यह amendment भी देख जाईएगा यह amendment कब आया था जब आपके human rights commission वगएरे की स्थापना होती है central में भी और states में भी ठीक है चीफ इसमें अभी amendment भी हुआ है last year chief electoral जो officer है आपके अजय कुमार शुकला जी है state election commissioner जो है manoj कुमार है from बिहार और advocate general जो है आपके रागवेंद्र सिंग है since 13th of April 2017 लोका युक्ट की बात करें तो justice संजय मिश्रा है from 31st January 2016 उप लोका युक्ट की बात करें तो यहाँ पर सुरेंद्र कुमार यादव जी है और दो जो आपके अन्य जो अदर आपके उप लोका युक्ते हैं ये संभू शिंग यादव और दिनेश कुमार सिंग है ठीक है ना ombudsman वगरे का concept आप लोग ने सुना होगा governance पढ़ते होंगे आप लोग GS2 में जो governance का part है उसके लिए बहुत important है means perspective से Chief Justice of प्रयाग राज High Court की बात करें तो justice संजय आदव है व्यक्ति के रूप में 47th है chairman जो आपके state planning commission के है योगी आदित तिनाथ जी है BJP से related है और chairman जो है आपके state SCST commission के ब्रिजलाल है very important यह जितनी भी संस्थाएं है आपके जो vulnerable group से related है उनके जो chief होते है वो हमारे लें important होते है exam point of view से और chairman state commission for backward classes post vacant है और जो यह आपके chairman state women's commission के है विमला बाथम है wife president जो state commission for women के है Mrs. Shushma Singh और Mrs. Anju Chaudhary है chairman जो आपके state minority commission के है post यह जो है आपकी vacant है देखिए यह आपका welfare वाला काम है और यह post ही vacant है और department of sports and youth welfare की बात करे तो mr. उपेंद्र तिवारी है BJP से related है ministers की यहाँ पर जो department of sports and youth welfare के minister है उनके बारे में बताया जा रहा कि mr. उपेंद्र तिवारी जी है BJP से related है और chief information जो commissioner है UP के वो भावेश कुमार सिंग है RTI Act पढ़ा होगा आप लोगों ने है ना जो आपके information जो आपके commissioners होते हैं उनके बारे में पढ़ते होंगे कौनसी extra constitutional है कौनसी statuary body है appointment की बात करें तो जो पहले chief minister है आपके जो ये important facts होते है stage PCS के लिए वही बताया जा रहा है कि पहले जो chief minister थे पंडित गोविंद बलबपंत थे 1946 1st of April से लेके 27th December 1954 तक पहले जो आपके deputy chief minister थे चौधरी नरायन सिंह थे ये कोई constitutional post तो है नहीं ठीक है ना ये खुद से generate किया जाता है जैसे vice जो आपके deputy prime minister की भी कोई चर्चा नहीं है लेकिन आप जब देखेंगे कि जंतादल की सरकार आएगी मतलब संपूर्ण करांती वाली तो उस समय से ये प्रावधान हमारे इंडियन political system में देखने को मिलता है पहली जो woman chief minister है state की और country की भी है वो आपकी सुचेता कृपलानी है very important fact और total number of woman chief minister जो UP में रही है स्वतनत्रता के बाद से दो रही है मायवती और सुचेता कृपलानी जी इसके बाद present जो chief minister है योगी आदित्यनाथ है 21st as a person 32nd in terms of tenure person who became chief minister at minimum age सबसे कम age में कौन बने थे तो अखिलेश यादव बने थे और maximum number of times when became chief minister तो मायवती है और those who became both chief minister in UP and prime minister of India तो चौधरी चरण सिंग है और VP सिंग है आपके मंडल कमीशन वगरा याद होगा आप लोगो first governor of UP जो है आपकी वो Mrs. Sarojini Naidu रही है first governor of state and India जो है वो भी आपकी Sarojini Naidu जी है maximum times जो governor जो दो बार बने हैं आपके वो Mr. मुहम्मद सफी कुरैशी और B.L. जोसी है current governor जो है आपकी वो अनंदी बेन पटेल जी है और first chair person of legislative council after independence जो है आपके वो Mr. चंद्रभाल है है ना चंद्रभाई है ठीक है ध्यान दीजेगा यह जो नाम है आपका चंद्रभाल जी है है ना मतलब यह चंद्रभाल जी है जो आपके first chair person है किसके legislative council के after independence the person who became chair person of legislative council maximum times कौन थे तो बिरेंद स्वरूप है two whole term plus three tenure first speaker जो है आपके state legislative assembly के after independence के बात करें तो राजर्शी पुर्शुत्तम दास्टंडन जीन थे maximum times speaker की बात करें legislative assembly में तो जो आपके आत्मराम, गोविंद, खैर और केसरी नात्रिपाथी जी रहे है three times इसके बाद legislative assembly speaker और chief minister बोथ जो रहे है वो श्रीपती मिश्रा और Mr. Banar Siddharp रहे है उसके बाद first chief justice अलाभाद high court के कौन रहे है तो justice three Walter Morgan रहे है 1866 से 1871 के बीच और 46 chief justice जो है अलाभाद high court के यह आपके justice दिली बाबा साहब भोसले रहे है 30th of July 2016 से पहले जो लोका यूट रहे है विश्वंबर रहे है 14 September 1977 से लेके 13 September 1982 तक current लोका यूट जो है वो आपके justice Mr. Sanjay Mishra है 31st January 2000 सुकला अब जो 16 से है ना मतलब 2016 से इसके बाद अगर यहाँ पर बात करेंगे कि इनका जो tenure है यह 7th है यह हमने पहले ही देख लिया chief ministers की बात करेंगे कि कब से कब तक कौन रहे है क्या tenure रहा है यहाँ से भी question frame किया जाता है जहाँ से कोई special जो incident जैसे कोई भी संदर्भित होता है वहाँ से पंडित गोविंद वल्लप पंथ जी की बात करेंगे सबसे पहले जो 1st of April 1947 से लेके 28th of December 1954 तक रहे उसके बाद संपूर्न रंजी रहे है 28 December 1954 से 7th of December 1960 तक उसके बाद चंद्रभानु गुपता जी रहे है 7th of December 1960 से 2nd of October 1963 तक इसके बाद मिसेश सुचेता क्रिपलानी रही है 2nd of October 1963 से 14th of March 1967 तक उसके बाद चंद्रभानु गुपता फिर रहे है 14th of March 1967 से 3rd of April 1967 उसके बाद चौदरी चरण सिंग जी का टाइम है यह आपका 3rd of April 1967 से 25th of February 1968 तक उसके बाद प्रेसिडीन जो आपका रूल लगता है प्रेसिडेंट रूल की बात करें अगर अपन तो यहाँ पर आर्टिकल 356 देखते हैं हम लो और नेशनल इमर्जनसी जो है आपका आर्टिकल 352 है उसके बाद आप देखते हैं क्या जो आपका फाइनेशनल एमर्जनसी होती है 359, 360, 355, 365 यह आपके बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल से यह आप देख जाएगा इसको प्रेसिडेंट रूल बोला जाता है और यह जो लगाया जाता है एक रिपोर्ट की माध्यम से वो आपका 365 में मिंशन किया गया है है ना तो यह जो प्रेसिडेंट रूल जिस जो भी आपके प्रेसिडेंट रहे हो और उनके दौरान जो प्रेसिडेंट रूल लगा हो उस समय कौन वहाँ पर गवर्नर थे कौन प्रेसिडेंट थे है ना तो वो हम लोगों को जो है वो ध्यान से देखकर जाना है तो यहाँ पर देखें कि 25th of February 1968 से 25th of February 1969 तक उसके बाद चंद्रबानु गुप्ता फिर बनते हैं 26th of February 1969 से 17 February 1970 तक चौधरी चरंट सिंग जी का टाइम आता है फिर 17th of February 1970 से लेके 2nd of October 1970 फिर प्रेसिडेंट रूल लगता है आपका 2nd of October 1970 से 18 October 1970 तक फिर त्रिबुवन नरायन सिंग जी बनते हैं 18th October से 1970 में और 14th April 1971 तक के लिए फिर कमलापती त्रिपाठी जी बनते हैं 4th of April से लेके 12th of June 1973 तक उसके बाद प्रेसिडेंट रूल वापस लगता है 12th of June 1973 से 8th of November 1973 तक के लिए और हेम बती नंदन बहुगुणा जो बनते हैं वो आपके 8th of November 1973 से 30th November 1975 तक फिर प्रेसिडेंट रूल लगता है आपका ये आपका 30th November 1975 था और कब से कब तक लगा था 21st January तक के लिए लगा था 1976 तक तो देखें ये बहुत important time है इसी के बाद आपको 42nd amendment होगा है संपूर्ण करांती जैप्रकाश नरायन जी लोग का नाम सुना होगा आप लोगोंने यहीं से फिर 352 में clause change किया जाएगा यह सब आप लोगों को पता होगा यह mini constitution भी बोलते हैं बहुत तारे amendments होगे अब इसके बाद नारायन दर्त थिवारी जी रहे है 21st January 1976 से 30th April 1977 तक वापस से President Rule imposed किया जाता है 30th April 1977 से लेके 21st June 1977 तक और राम नरेश यादो रहते है 23rd June 1977 से लेके 28th February 1979 तक बनारसी दास रहते है 28th February 1979 से लेके 17th February 1980 उसके बाद President Rule आपका वापस imposed होता है 17th February 1980 से लेके 19th June 1982 तक BP सिंग बनते हैं उसके बाद विश्वनात पताप सिंग 9th June 1980 से लेके 19th June 1982 तक श्रीपति मिश्रा बनते हैं उसके बाद 19th June 1982 से लेके 3rd August 1984 फिर ND तिवारी बनते हैं आपके 3rd August 1984 से 24th September 1985 उसके बाद वीर बहादूर सिंग जी बनते हैं from 24th September 1985 से लेके 25th June 1988 तक उसके बाद ND तिवारी वापस बनते हैं 25th June 1988 से लेके 5th December 1989 फिर मुलायम सिंग यादाओ जी का tenure है 5th of December से लेके 24th June 1991 तक इसके बाद कल्यान सिंग जी बनते हैं from 24th June 1991 तू 6th December 1992 फिर प्रेसिडेंट रूल इंपोस किया जाता है from 6th of December 1992 से जो आपके 4th of December 1993 है फिर मुलायम सिंग यादाओ जी बनते हैं 4th of December 1993 से लेके 3rd of June 1995 फिर मायवती 3rd of June 1995 से 17 October 17th October 1995 तक रहती है और उसके बाद प्रेसिडेंट रूल यहाँ पर लगता है 18th October 1995 से 17th October 1996 फिर प्रेसिडेंट रूल इंपोस किया जाता है 17th October 1996 से 21st March 1997 तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि लगतार जो है दो बार आपका प्रेसिडेंट रूल है 18th October 1995 से 17th October 1996 फिर उसके बाद 17th October 1996 से 21st March 1997 फिर मायवती जी का कारेकाल है है ना चीफ मिनस्टर्स की लिस्ट देख रहे हैं हम लोग और उसके बाद जो है आपका 21st March 1997 से 21st September 1997 तक मायवती जी रहेंगी फिर कल्यांट सिंग वापस बनेंगे 21st September 1997 से 12th November 1999 उसके बाद राम प्रकाश गुपता जी का टेनियोर है 12th November 1999 से लेके 28th October 2000 तक फिर उसके बाद आजनाज सिंग जी बनेंगे 28th October 2000 से लेके 3 में 3rd of May जो है आपका 2002 उसके बाद प्रेसिडेंट रूल लगता है 8th of March 2002 से लेके 3rd of May 2002 तक मायवती जी का टन्योर है 3rd of May 2002 से लेके 29th August 2003 तक फिर मुलायम सिंग यादो जी बनते है 29th August 2003 से लेके 13th of May 2007 तक 2007 तक फिर मायवती जी का कारिकाल है 13th of May 2007 से लेके 2012 15th मार्स तक फिर अखिलेश यादो जी बनते है from 15th मार्स 2012 से onwards जो आपके 19th मार्स 2017 तक उसके बाद फिर योगी आदितनाथ ची का कारिकाल है 19th मार्स 2017 से तिल नाव उसके बाद हम यहाँ पर गवर्नर्स की सूची देखेंगे है ना तो since 1921 से लेके अभी तक क्यों क्योंकि 1919 के बाद ही जो है हमारे यहाँ एक तरीके से direct election की जो है नीव पढ़ती है है ना तो यह आप लोगों को पता भी होगा इसके बाद जो है यहाँ पर बताया जा रहा है United Province बोला जाता था तब तो सर जो हर कोट बटलर है आपके Spencer भी बोला जाता है वो 3rd of January 1921 से लेके 21st of December 1922 तक रहे इसके बाद सर William S. Maris रहे है आपके इनका tenure जो है various tenure रहा है 21 बारा जो 1922 से लेके 1928 तक 13th of August ठीक है एक बटलर कमिटी भी बनती है बताईए comment box में कि किस से related है वो आपकी ये question पूछा गया है UPSC के दुआरा तो UPPCS में भी पूछा जा सकता है important है इसके बाद सर Alexander Phillips मुडिमन जो है मुडिमन कमिटी भी important है ये इनका जो tenure रहा है 15th of January 1928 से लेके 17th of June 1928 इसके बाद William Malcolm Haley है आपके इनके 4 tenure रहे है 10 अगस्त 1928 से लेके 21 बारा 1934 के बीच और सर Harry Graham Hague रहे है इनके 2 tenure रहे है 6 December 1934 से लेके और 1939 16th of May तक ठीक है और सर Morris जो Garnier Hallett रहे है वो 7th of December आपके 1939 से लेके 6th of December 1945 तक इसके बाद सर Francis Werner Wiley रहे है आपके 7th of December 1945 से लेके 14th of August 1949 तक इसके बाद After Independence की बात करें तो सबसे पहले Mrs. जो आपकी सरो जी नि नाइडिू जी है 15th of August 1947 से लेके 2nd of March 1949 तक उसके बाद स्री Justice B.P.B. मलिक रहे है ये acting रहे है आपके 3rd of March 1949 से लेके 1st of May 1949 तक इसके बाद स्री H.P. Modi रहे है U.P. के रूप में जो है इसका nomination मतलब जो आपका nomenclature आप देखते हैं नामकरण वो U.P. अब देखा जाएगा है ना तो इसलिए U.P. लिखा गया है श्री H.P. Modi रहेंगे सबसे पहले जो 26th of January 1950 से लेके 25th of January 1952 तक उसके बाद स्री K.M. मुंशी रहेंगे 2nd of June 1952 से लेके 9th of June 1957 तक उसके बाद स्री V. जो आपके वरा गिरी वेंकट गिरी है जो आपके है ना वरा वेंकट गिरी वीवी गिरी है 10 जो आपके June 1957 से 30 June 1960 तक इसके बाद Dr. B. Ramakrishna Rao है 1st of July 1960 से लेके 15th of April 1962 इसके बाद स्री विश्वनात दास हैं 16th of April 1962 से लेके 30th of April 1967 तक फिर इसके बाद Dr. B. Gopal Reddy है 1st of May 1967 से लेके 30th of June 1972 तक इसके बाद स्री शशी कांत वर्मा है ये acting है आपके 1st of July 1972 से लेके 13th of November 1972 के बीच इसके बाद अकबर अलीख खान है 14th November से लेके 1972 से 24th of जो आपके October 1974 है इसके बाद Dr. M. Chinna Reddy रहेंगे 25th of October 1974 से लेके 1st of October 1977 तक इसके बाद स्री गनपत राओ देव जी ताप से रहते हैं जो 2nd of October 1977 से लेके 27th of February 1980 तक रहेंगे फिर इसके बाद चंदेश्वर पसाद नरायन चिंग जी रहेंगे 28th of February 1980 से लेके 31st March 1985 तक मुहम्मद उस्मान आरिफ रहेंगे इसके बाद 31st of March 1985 से लेके 11th of February 1990 तक इसके बाद स्री बी सत्या नरायन रेड़ी रहेंगे आपके 1990 जो आपके 12th of February 1990 से लेके 25th of May 1993 के बी चुलका टेन्योर रहेंगा इसके बाद स्री मोतिलाल वोरा जी रहेंगे 26th of May 1993 से लेके 3rd of May 1995 तक इसके बाद मुहम्मद शफी कुरैशी जी रहेंगे यह एक्टिंग है आपके 3rd of May 1996 से लेके 19th July 1996 तक उसके बाद मिस्टर रोमेश भंडारी जी रहेंगे 19th of July 1996 से लेके 17th of May 1998 तक फिर मुहम्मद सफी कुरैशी फिर से एक्टिंग होंगे आपके यहाँ पर 17th of May 1998 से लेके 19th of April 1998 के बीच श्री सूरग भान जी का कारेकाले इसके बाद 20 April 1998 से लेके 23 November 2000 तक इसके बाद श्री विश्नुकान सास्त्री रहेंगे आपके 24th of November 2000 से लेके 2nd of July 2004 तक फिर मिस्टर सुदर्शन अगरवाल रहेंगे यह एक्टिंग है आपके 3rd of July 2004 से लेके 7th of July 2004 के बीच में इसके बाद मिस्टर टीवी राजेश्वर रहेंगे आपके 3rd of July 2009 से लेके 13th of June 2014 तक फिर डॉक्टर अजीच कुरेशी हैं यह आपके एक्टिंग है 23rd of July 2014 से लेके 22nd July 2014 तक रहे है फिर श्री राम नाइक जी रहे है जो आपके 22nd of July 2014 से लेके 28th of July 2019 तक रहे है और प्रेजेंट में आप देखेंगे 29th जो आपके July 2019 से लेके जो अभी तक है वो आपके श्री मती आनंदी बेन पटेल है इनकी चर्चा हमने पहले ही कर लिए अब इसके बाद Legislative Assembly Speakers की बाद करेंगे विटेन्योर सबसे पहले राजश्री पुर्शुत्तम दास्टंडन जी है 31st July 1937 से लेके 10th August 1950 तक इसके बाद नफीकुल हसन है आपके 21st December 1950 से लेके 19th May 1952 उसके बाद आत्मा राम गोविंद खैर जी है 20th May 1952 से लेके 25th March 1962 तक इसके बाद मदन मोहन वर्मा जी है 26 March 1922 से लेके 16th March 1967 तक फिर जगदीश शरन अगरवाल है 17th March 1967 से लेके 16th March 1969 तक उसके बाद आत्मा राम गोविंद खैर जी का फिर से tenure है यहाँ पर 17th March 1969 से लेके 18th March 1974 उसके बाद वसुदेव सिंग है 18th March 1974 से लेके 20 जो आपका 12th July 1977 ध्यान दीजेगा 18th March 1974 से लेके 12th July 1977 उसके बाद बनारसी दास है आपके 12th July 1977 से 26th February 1979 उसके बाद जगनात प्रसाद है केर टेकर रहते हैं यह आपके from 27th February 1979 से लेके 12th February 1980 इसके बाद स्रीपती मिश्रा है 7th July 1980 से लेके 18th July 1982 उसके बाद यादवेंद सिंग हैं यह भी केर टेकर के रूप में रहते हैं 19th July 1982 से लेके 24th August 1982 के बीच में इसके बाद आपके जो धरम सिंग जी है 25th August 1982 से लेके 15th March 1985 तक उसके बाद यहाँ पर नियाज हसन जी है 15th March 1985 से 8th January 1990 इसके बाद हरी किशन स्रिवास्तव जी है from 9th of Jan 1990 से लेकर और 30th July 1991 उसके बाद केश्री नात्रिपाठी जी है 30th July 1991 से लेके 15th December 1993 इसके बाद धनी नाम वर्मा है 15th December 1993 से 20th June 1995 इसके बाद जो आपके बर्खु राम वर्मा है केर टेकर 20th June 1995 से 17 July 1995 इसके बाद आपके केश्री नात्रिपाठी जी का वापस से है 27th March 1997 से 14th May 2002 उसके बाद केश्री नात्रिपाठी जी 14th May 2002 से लेके 19th May 2004 उसके बाद Dr. Walker अहमद शार जो है केर टेकर रहते 19th May 2004 से लेके 26 July 2004 तक फिर माता प्रशाद पांडे है 26 July 2004 से लेके 18th May 2007 और फिर उसके बाद सुखडेव राजभर है आपके 80th May जो 18th May है आपका 18th May 2007 से लेके 30th April जो है आपका 13 April है ध्यान दीजेगा 18th May 2007 2007 से लेके 13th जो आपका April है 2012 तक है ना उसके बाद माता प्रशाद पांडे जी है 13th April 2012 से 30th March जो है आपका 2017 2017 और 30th March 2017 से अभी जो है आपके बने हुए है वर्तमान में भी रिदय नारायन दिक्षित जी इसके बाद उत्तर प्रदेश Legislative Assembly की टम्स के बारे में बताया जा रहा है पहली जो विधान सभा की बात करेंगे constitute किया गया था 20th of May 1952 very important Dissolution इसका 31st March 1957 को हुआ 1776 days तक रही है इसके बाद 2nd जो है 1st of April 1957 से 6th of March 1962 तक 1800 days तक रही है और 3rd number की जो आपकी विधान सभा है 7th of March 1962 से 9th of March 1967 1828 days रही है 4th जो है आपकी 10th of March 1967 से 15th of April 1968 तक 402 days रही है 5th number की देखेंगे आप 26th February 1969 से 4th of March 1974 तक रही है 1832 days इसके बाद 6th की बात करेंगे आप 4th March 1974 से लेके 30th April 1977 1153 days 7th जो है आपका 23rd June 1977 से 17th February 1980 तक 969 days इसके बाद 8th जो है आपका वो 9th June 1980 से लेके 10th of March 1985, 1735 days उसके बाद जो 9th है आपका वो आपका 10th of March 1985 से 29th November 1989 तक है 1725 days इसके बाद 10th number की जो आपकी विधान सबग की बात करेंगे 2nd December 1989 से 2nd December 1989 से 4th April 1991 488 days 11th की बाद करेंगे तो 22nd June 1991 से लेके 6 December 1992 ये बहुत important phase है 533 days इसके बाद 12th नंबर का जो है आपका 4th of December 1993 से लेके 28th October 1995 693 days उसके बाद 13th जो आपकी विधान सबगा है ये आपकी 17th October 1996 से लेके 7th of March 2002 तक है 1967 days इसके बाद 14th नंबर की 26 February 2002 से लेके 13th of May 2007 1902 days और उसके बाद 15th जो है 13th May जो आपका 2007 है तब से लेके 2012 में 9th March तक रही है 1762 days 16th ही बात करें तो 8th March 2012 से लेके 11th March 2017 तक 1829 days और 17th जो है 19th of March 2017 से है incumbent जो आपकी BJP की है 915 days है अभी ठीक है ना तो ये जो है आपकी serial wise यहाँ पर इसलिए दिया गया है कि इन में से भी question frame होते है इसके बाद chairperson की बात करेंगे legislative council की तो सबसे पहले जो है चंद्रभाल जी है 26th January जो है आपका से लेके 6th माई जो है आपका 1958 तक तो यहाँ यह missing है अगर from 26th January 1950 से लेके यह आपके 6th of May 1958 तक रहे हैं chairperson रहे हैं आपके legislative council की बात कर रहे हैं 5th of May 1964 इसके बाद दर्बारी लाल शर्मा है प्रो टम रहती है इनकी 6th of May 1964 से लेके 4th of August 1964 तक इसके बाद दर्बारी लाल शर्मा रहेंगे 5th of August 1964 से 5th of May 1968 के बीच में उसके बाद यहाँ पर दर्बारी लाल शर्मा वापस रहते हैं 6th of May 1968 से लेके 1st of March 1969 तक उसके बाद विरेंद्र स्वरूप जी का टम है Caretaker के रूप में 2nd of March 1969 से 14th of March 1969 इसके बाद विरेंद्र स्वरूप जी का जो है वो regular tenure है यहाँ पर 15th of March 1969 से लेके 5th of जो आपका में है 1974 उसके बाद देवेंद्र प्रताप सिंग रहेंगे Caretaker के रूप में 6th of May 1974 से 10th of June 1974 तक इसके बाद विरेंद्र स्वरूप जी बनेंगे जो 11th of June 1974 से 26 February 1980 के बीच में रहेंगे इसके बाद विरेंद्र बहादूर सिंग चंदेल जी है जिनका प्रोटम रहता है ये 18th of June 1980 से लेके 5th of October 1980 तक रहेंगे फिर विरेंद्र बहादूर सिंग चंदेल जी का रेगूलर टम है 1980 में 6th October से 1980 से लेके 5th of May 1982 तक फिर शिव प्रसाद गुपता जी Caretaker के रूप में रहेंगे 6th of May 1988 to 5th of April 1989 इसके बाद जग्दीश चंद्र दिख्षित जी का टेन्योर है regular 6th of April 1989 से लेके 7th of March 1990 तक इसके बाद शिव प्रसाद गुपता जी का दो प्रोटम है 13th of March 1990 से 8th of April 1990 तक फिर 9th of April 1990 से लेके 4th July 1990 इसके बाद शिव प्रसाद गुपता जी को देखेंगे आप तो regular term है इनका 5th of July 1990 से लेके 6th of July 1992 के बीच में इसके बाद नित्यानन स्वामी बनते हैं के अटेकर की रूप में 7th of July 1992 से लेके 9th of May 1996 तक फिर नित्यानन स्वामी जी का जो है आपका प्रोटम है 23rd May 1996 से लेकर 23rd of April 1997 की बीच में नित्यानन स्वामी जी उसके बाद फिर बनते है 24th April 1997 से लेके 8th of November 2000 उसके बाद ओम प्रकास शर्मा जी का प्रोटम है 17th November 2000 से लेके 5th of May 2002 उसके बाद कुवर मानवेंदर सिंग जी का प्रोटम है 6th of May 2002 से लेके 2nd of August 2004 फिर उसके बाद चौधरी सुखराम सिंग यादव बन रहते हैं और 2010 के tenure तक रहते हैं आपके 15th June 2010 यहाद ध्यान दीजेगा यह मिसिंग है यहाँ पर जो आपका मन्त है तो यह जो चौधरी सुखराम सिंग यादव जी है यह 3rd of August 3rd of August 3rd August जो है आपके वो 2004 से लेके 15th of June 2010 के बीच में रहे है इसके बाद श्री कमला कांत गौतम जी है caretaker के रूप में रहेंगे 16th of January 2010 से लेके 20th of January 2010 तक उसके बाद गनेश शंकर पांडे जी का tenure है 21st June 2010 से लेके 15 January 2016 2016 इसके बाद ओम प्रकाश शर्मा जी रहे है caretaker के रूप में 16th of January 2016 से 10th of March 2016 इसके बाद 11th March से अभी तक जो है आपके वो रमेश यादव जी है इसके इसके बाद यहाँ पर cabinet ministers के बारे में बताया जा रहा है UP government के बारे में तो योगी अधित अधितिनात जी जो honorable chief minister है इनके पास कौन-कौन से जो है आपके ministries है वो देखेंगे home है, housing and urban planning है, revenue है, food and civil supplies है, food safety and drug administration है, economics and statistics है, geology और आपका mining है, tax registration है, jail भी है, general administration भी इनके पास है, secretaryate जो administration है, confidential, vigilance, appointment, personal, information, election, institutional finance, planning, state property, town, land, UP, restructuring, coordination, administrative reform, program implementation, national integration, infrastructure, language, external aided project, scarcity, relief and rehabilitation, public service management, rent control, consumer protection, जो आपका consumer protection है, weights है, measures है, protocol और protocol, technical education, sanic welfare, home guard, PRD और civil defense इनके पास है, श्री केशव जो प्रसाद मौरिया जी है, deputy chief minister है, उनके पास public work department है, food processing है, entertainment है, tax है, और public enterprises है, dr. दिनेश शर्मा जी, जो आपके deputy chief minister है, इनके पास secondary education है, higher education है, science and tech है, electronics है, और IT है, इसके बाद स्री सूर्य प्रताप शाही जी की बात करेंगे, तो cabinet minister है, agriculture है, agricultural education है, agricultural research है, इसके बाद स्री सुरेश कुमार खन्ना जी है, cabinet minister है, finance है, parliamentary affairs है, इनके पास medical education है, इसके बाद स्री स्वामी प्रसाद है, ये भी आपके cabinet minister है, labor employment और coordination है, इनके पास, इसके बाद जो स गार्डन है इसके बाद श्री रामपती शास्त्री जी ये भी cabinet minister है social welfare scheduled caste और tribal welfare इनके पास है और श्री जैप्रताप सिंग cabinet minister medical और health family welfare mother and child welfare है श्री ब्रिजे स्पाथक cabinet minister है और इनके पास legislative justice rural engineering services है इसके बाद श्री लक्ष्मिय नरायन चौधरी जी है cabinet minister है dairy development animal husband इनके पास इसके बाद श्री कांत क्या नाम है इनका श्री कांत जो आपके शर्मा जी है cabinet minister है इनके पास energy additional source of energy है और श्री राजिंद्र प्रताप सिंग मोती सिंग जी जो है आपके cabinet minister है rural development overall village development वाला जो आपका department है इनके पास है मिनिस्ट्री की बात कर रहे है cabinet minister है तो इनके पास ministries होंगी ना श्री सिदातनाथ जो सिंग है cabinet minister है खादी और village industries इनके पास है seri culture है hand loom textile MSME export promotion NRI investment promotion है श्री मुकुत बिहारी वर्मा जी इनके पास cooperative है और cabinet minister है या आपके सब cabinet की ही बात करें तो सारे के सारे cabinet minister ही है यहाँ पर इसके बाद श्री आशुतोस टंडन जी की बात करें तो cabinet minister है और urban development overall urban development urban employment और poverty elevation इनके पास है श्री नाथ जो आपके नंद गोपाल गुपता है क्या नाम है नंदी भी बोलते हैं इनको नंद गोपाल गुपता जी है cabinet minister civil aviation political pension minority welfare muslim वफ और हज इनके पास है डॉक्टर महेंदर सिंग cabinet minister है जल शक्ती flood control है इनके अंडर में श्री सुरेश राना जी जो है वो cabinet minister है शुगर के इंडवलेप्मेंट और शुगर मिल्स है इनके अंतरगत और श्री भुपेंदर सिंग चौधरी cabinet minister है पियराई है इनके पास और श्री अनिल राजबार जो है आपके cabinet minister है इनके पास backward class welfare और दिव्यांग जन एमपावर्मेंट है श्री राम जो नरेश अगिनेहुत्री जी है वो आपके cabinet minister है इनके पास excise और prohibition है अब minister of states की बात करेंगे जिनके पास स्वतंतर प्रभार या independent charge है यूपी गवर्मेंट का देखी यहाँ पर भी cabinet minister होते हैं फिर state ministers होते हैं फिर उसके बाद जो है independent charge वाले होते हैं है ना तो उस तरीके से जो है यहाँ पर hierarchy बनी होई होती है यह आप लोग ने administration वाले पार्ट में देखा होगा श्री उपेंद्र तिवारी जी है यहाँ पर minister of state independent charge सारे के सारे जो यहाँ पर नाम दिये गए सब independent charge है minister of state है इनके पास sports है यूथ welfare है पंचायती राज है इसके बाद श्री धरम सिंग है यह आपके इनके पास आयूश है food security है drug administration है त्री मति स्वाती सिंग है यह आपकी women's welfare child development और nutrition है इनके पास dr. नील कंठ तिवारी है tourism culture religious affairs और protocol है इनके पास और श्री कपिल देव अगरवाल जो है vocational education और skill development है इनके पास श्री सतीष चंद्रादुवेदी है basic education है सारे के सारे जो ministers के नाम यहाँ पर दिये गए है यह आपके minister of state है independent charge वाले श्री अशोग काटारिया जी है इनके पास transport parliamentary affairs है और श्री राम चौहान जी जो है आपके उनके पास horticulture, agricultural exports, agricultural marketing, agricultural foreign trade है श्री रवींद्र जैसवाल जी जो है इनके पास stamp court fee और registration है state ministers की बात करेंगे जो UP government के अंतरगत है तो सबसे पहले श्री मती, गुलाब देवी अब यह सारे के सारे state ministers है ठीक है वो आपके independent charge वाले थे ठीक है तो यह आपके श्री मती जो आपकी गुलाब देवी है इनके पास secondary education है श्री जै प्रताप जो निशाद है आपके इनके पास animal, husbandry, fisheries और dairy development है श्री जैकुमार सिंग, जैकी जो है उनके पास jail और public service management है श्री अतुलगर जी के पास medical health, family welfare, mother and child welfare है श्री राणवेंदर प्रताप सिंग जी जो है धूनी सिंग भी बोला जाता है इनको इनके पास जो है आपका food and civil supplies है कि इनके पास जो राणवेंदर प्रताप सिंग है आपके इनको धूनी सिंग भी बोला जाता है श्री महसिन रजा है इनके पास minority welfare, muslim वफ और हज है श्री गिरीष शंद्र यादव जी जो है इनके पास housing और urban planning है श्री बलदेव जो उलाख है आपके उनके पास जलशक्ती है मनोहरलाल, मन्नु कोरी जो है आपके labor employment है इनके पास संदीप सिंग जी के पास finance technical education, medical education है और सुरेश कुमार, अलियाज जो है सुरेश पासी भी बोला जाता है इनको जो सुगर के इन development है, सुगर मिल से इनके पास श्री अनिल शर्मा जी के पास forest environment, geological garden है महेश चंद्र गुप्ता जी के पास जो है urban development, overall urban development urban employment and poverty elevation है श्री आनन्स वरूप सुखला जी के पास parliamentary affairs, rural development, overall village development है श्री विजा कश्चप जी के पास revenue, flat control है जी एस धर्मेश जी के पास social welfare है SC और tribal welfare है मतलब scheduled caste और tribal welfare इसके पास श्री लखन सिंग राजपूर जी है जिनके पास agriculture, agricultural education agricultural research है श्री मती नीलीमा कटियार जी है इनके पास higher education or science and tech है श्री चौधरी उदैभान सिंग जी जी जो है उनके पास khadi और village industries है sericulture industries है और textile है, MSME है जो micro, smaller, medium enterprises है और export promotion है श्री चंडरिका प्रशाथ उपध्याय जो है, उनके पास public work है श्री रमा संकर सिंग पतेल जी जो है वो energy, additional source of energy है इनके पास और श्री अजीत सिंग पाल जी के पास जो है आपका electronics और IT है इसके बाद यहाँ पर universities के नाम देखेंगे जो UP के है और year of foundation देखेंगे अब सारी चीज़े आपके लिए repetition भी होगा और Allahabad University सबसे पहले जो आपका Allahabad लिखा हुआ है 1887 लिखा हुआ है यहाँ पर बिल्कुल ठीक है तो Allahabad University जो है 1887 उसके बाद BHU की बात करेंगे हम लोग अगर तो जो BHU है हमारा BHU जो है वो बरानसी जो है 1916 है अलिगर्ड मुस्लिम उनिवर्स्टी अलिगर्ड जो है 1920 है यह सेयद एहमत खान जी का नाम सुना होगा आपने Anglo-Oriental जो कॉलिज था उसी का नाम फिर आगे चलके अलिगर्ड मुस्लिम उनिवर्स्टी पढ़ता है लखनव उनिवर्सटी लखनव 1921 डॉक्टर भीम राओ अंबेड़कर उनिवर्सटी आगरा 1927 अंबेड़कर उनिवर्सटी लखनव 1989 पंडित्दीन दयालुपाध्या उनिवर्सटी गोरखपुर 1957 संपूननन संस्कृत जो आपका उनिवर्सटी है आपका वरानसी 1974, महात्मा जोतीबा फुले, रोहिला खंड युनिवस्टी बरेली 1975, और जो आपके मैथली शरंड गुप्त बुंदेल खंड युनिवस्टी है जहासी 1975, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अबद युनिवस्टी फैजाबाद 1975, बीर बहादूर सिंग युनिवस इंडियन अनिमल हस्बेंडरी और फूट प्रोड़क्शन में, उसके बारे में बताया जा रहा है, तो टोटल लाइस्टॉक में, मिल्क प्रोड़क्शन में, मैंगो प्रोड़क्शन में, और आवला प्रोड़क्शन में, इंडियन गूस बेरी जिसको बोलते हैं, उत्तर उत्तर प्रदेश stand first in India, तो nut irrigated area में, total tube well irrigated area में, और total canal irrigated area में, उसके बाद उत्तर प्रदेश stand करता है first position में, इंडिया में, बहुत सारे अन्य आयामों में, तो यहाँ पर बताया जा रहा है, population में, bank branches में, post offices में, और newspapers में, उत्तर प्रदेश stand करता है first rank में, Indian agriculture के perception में, तो total जो आपके food grains है उसमें, wheat में भी, sugar kin में, potato में और मसूर में, इसके बाद यहाँ पर major sentence बताय जा रहे है, small और cottage industries के UP के perspective में, मुझफर नगर की बात करें, तो blanket manufacturing और paper industry, यह सब repetition है, हम दोने शुरू में भी पढ़ लिया है, इसके बाद, जो merit है आपका, Caesar industry है, sports goods है, paper industry है, hand आजिया बात की बात करें, तो cigarette industry, soap industry, मोधी नगर में, और porcelain, जो बोला जाता है, industry, उसके बाद, बुलन शहर, porcelain, pottery और industry, जो आपका है, खुर्जा में, उसके बाद, अलिगर जो है, lock industry, मतुरा की बात करें, तो brass, statues and copper utensils, handmade papers, आगरा की बात करें, तो sports goods, soap industry, जर्दोजी carpet manufacturing, floor clothes, उसके बाद, manufacturing, जो है, आपके floor clothes, जो है, आपके manufacturing है, iron weights, और clay toys, पिरोजा बात की बात करें, तो glass industry, very important, famous है, worldwide glass bangles के लिए, और cannot, जो है, आपका perfume और scented oil के लिए, कानपुर नगर की बात करें, तो jute industry है, soap industry है, medicine manufacturing है, woolen textile industry है, इसके बाद, जालान की बात करें, तो handmade mid paper, कालपी, जहासी की बात करें, तो medicine manufacturing, और जानपुर की बात करें, तो perfume और aromated oil, भदो ही जो है, आपका rug construction manufacturing के लिए, और मिर्जापूर, carpet manufacturing, rug construction manufacturing, woolen textile industry, वरानसी, rug construction manufacturing, wooden toys, furniture, brass utensils, jury और chicken works, आजमगर की बात करें, तो hand loom और cotton textile, मुबारकपूर, और गोरकपूर की बात करे तो jute industry, है न, और उसके बात, जो है, आपका मेड़कर नगर, hand loom और cotton textile, टंडा, और लखनव की बात करें, तो wooden toys, medicine manufacturing, torch manufacturing, जरी और chicken कारी, जो वर्क होता है, उसके रावाशा जहापूर, जो है, carpet manufacturing, बरेली की बात करें, तो match box industry है, bamboo industry है, carpet industry, wooden furniture, और cane sticks, रामपूर, knife industry के लि बिजनार, wood carving के लिए, और नगीना जो है आपका, hand loom और cotton textile industry, धामपूर, और blanket manufacturing, नाजी, नाजी बाबाद, शहारनपूर की बात करें, सहारनपूर जो है, iron weights, wood carving, furniture, hand loom, cotton textile, देवबन, match box, industry, cigarette industry, उत्तर प्रदेश की famous personalities, पहले भी देख चुके हैं हम लोग, और ये जो है, उनकी, जो है, places से, जहां से वो जोड़े हुए है, उनके बारे में बताया गया है, तो सर, सयद एहमद खान लिखा गया है, सबसे पहले, जो मैंने आपको बताया, work place, अधिगण है, और जो है आपका आगरा, work place, किसकी कि रही, सलीम चिस्ती की, शेक पैजी की, और अबुल work place रहा है, महोबा जो है, आला उदल से संदर्वित है, है ना, चंदेल, once आप लोगोंने सुना होगा, कानपुर, जो नगर है, नाना साहब, और अजीजान बेगम, और जो आपका work place रहा है, और rebellion, जो rebellion हुआ है, बाय तात्या टोपे 1857, तो जो है, वो भी यहीं से थे यह, पत्यपूर जो है, birth place रहा है, गणे शुद्यार्थी का, कशांबी जो है, birth place है, मलूग तास का, है ना, उसके बाद चित्रकूट जो है, birth place रहा है, थुलसिदार्जी का, और प्रयाग राज की बात करें, तो ये birth place रहा है, मदन मोहन मालविय जी का, ध्यानचन जी जवाल लाल नहरु जी का और वर्ट प्लेस रहा है मोती लाल नहरु जी का और चंदर सेखर आजाज जी जो है यही पर वीरगती को प्राप्त होते हैं शहीद होते हैं यही पर अल्फरेट पार्ट जो है आपका जिसका नामकरण अपकर दिया गया है आजाज जी के नाम पर औ उसके बाद वरानसी की बात करें तो यह बर्थ प्लेस नहीं है पंडित रवी शंकर, उस्ताद बिस्मिल्ला खां, कबीर जी का फर्स्ट टीचिंग जो बुद्धा की है सारनात में वो भी आप लोगों को पता होगा बर्थ प्लेस है रानि लक्ष्मिभाई जी का और राईदाज जी का और गिरिजा देवी जी का रहा है जो आपकी ठुमरी सिंगर भी है ठीक है ना ठुमरी सिंगर भी है वेरी इंपॉर्टेंट ठीक है इसके बाद जो है गाजीपुर की बात करेंगे तो ये बर्थ प्लेस ना है आपका स्वामी सहजानंद रिशी जी का और जो उसके बाद देखेंगे बलिया की बात करेंगे बर्थ प्लेस है मंगल पांडे, छिट्टू पांडे और ब्रिगु रिशी का गोरकपुर की बात करेंगे यहाँ पर फासी दी गई थी रामप्रसाद विस्मिल जी को कुशी नगर जो है, यहाँ पर महापरी निर्वारा प्राप्त हुआ था बुद्धा जी को ठीक है ना, और महाई जो अंबेटकर नगर है, यह आपका बर्थ प्लेस है फासी दी गई थी, लखनव जो है, वो अजिजान बेगम का बर्थ प्लेस है और रिवोल्ट हुआ था यहाँ पर, तो बेगम हजत महल से रिलेटेड है, 1857 में और उन्नाव जो है बर्थ प्लेस रहा है हसरत मुहानी जी का, सीतापूर जो है अलिया का बर्थ प्लेस है, और जियाई दीन बर्णी जो है, वो बुलन शहर से रिलेटेड है मेजर टेंपल्स की बात करेंगे, उत्तर प्रदेश की और मेरिट की बात करेंगे, तो यहाँ पर चर्च बिल्ट किया गया है, बाई बेगम जो आपका टेंपल है, और शाजी टेंपल है, आपका हरदेव टेंपल है और लाडिली जी टेंपल है, कानपूर देहाद की बात करेंगे, तो भितरगाओं टेंपल वेरी इंपॉर्टेंट गुपता एरा, कानपूर नगर की बात करेंगे, तो जेके टेंपल है वालमी की आश्रम बिठूर है और वरा भवन जो आपका वरा भगवान का जो टेंपल है वरा है ना विष्णुजी का वरा अतार वरा भगवान टेंपल जो है सोरोन में है और ललितपुर की बात के रहे तो दशावतार टेंपल अब देवगण गुपता पीरियट का है 31 अत्री आश्रम है आपका और कौशामडी में दिगंबर जायन टेंपल है बेला देवी टेंपल आपका प्रतापगड में है सोन भद्र की बात करेंगे तो रेणुकेश्वर महादेव टेंपल है मिर्जापुर में भरतहरी टेंपल है औविंदेवासनी टेंपल है प्रयाग विश्वनाः जी डेवरिया में बाबा सोम नाथ जी का टेंपल है, गोरक पुर में गोरक नाढ टेंपल है, कुशिनगर की बाद गरेंगे, तो यहाँ पर जो है महापरी निर्वाना जो है आपका वो टेंपल है huge statue है यहाँ पर बुद्धा का sleeping pose में है यह याद रखेगा लेटे हुए हैं और अयोध्या की बात करेंगे तो बर्थप्लेस है राम जी की कनग भवन टेंपल है बर्थप्लेस और टेंपल है आपर 5 जैन तीर्थंकर्स का आदी नाथ है उसमें अजीत नाथ है अभिनंदन नाथ है और आपके सुमती नाथ है और अनंत नाथ है गुण्डा की बात करें तो पारवती अर्गाटैंपल है, बलरामपूर में पटेश्वरी देवी टेंपल हे और स्रावस्ति में जो आपका मात्रिका श्टैच्चू है और पद्मवती सती टेंपल है, सहारनपूर की बात करेंगे तो शाखंबरी देवी टेंपल है, यह सब रेपिटीशन है हमारे लिए, और यहाँ पर डिस्ट्रिक्स की बात करेंगे, जो फर्स्ट प्लेस में है उत्तर प्रदेश में, तो गाजिया सफारी पार्क है, फर्स्ट महिला उद्यम पार्क है स्टेट का, और मैक्जिमम पर कैपिटा इंकम है, है ना, ट्रिपल सिक्स सेवन फाइफ रूपीज, और मैक्जिमम लिट्रेसी रेट है, मैक्जिमम नंबर ओफ रजिस्टर फैक्टरीज हैं यहाँ पर, उसके बाद इन लेंथ, फर्स्ट रेल कोच फैक्टरी है स्टेट की पहली जो है, सेंट्रल वूमन उनिवर्स्टी ऑफ इंडिया जो है, वो राय बरेली में है, कौशामभी की बात करें तो मैक्जिमम परसंटेज ऑफ एस्सी है, चित्रकूट की बात करें तो फर्स्ट जो हैंडिकप इन लेंवर्स्टी है, स्टेट का, प्रयाग राच की बात करें तो लार्जस्ट पॉपलेशन है, लार्जस्ट वूमन पॉपलेशन है, लार्जस्ट चायल पॉपलेशन है, 0 से 6 मियर्ज तर, आईकोर्ट विद मैक्जिमम नमबर अफ जजजजेग मेंबर हैं, डिस्टिक गाजीपुर की बात करें तो लार्जेस्ट आवला प्रोड्यूसर है जानपुर जो है maximum sex ratio है यहाँ पर गाजीपुर की बात करें तो first opium factory state की यहाँ पर गोरखपुर जो है largest railway platform है of the world है ना first or second दोनों को मिला के उसके बाद लखनवु जो है first biotechnology park है state का पहला DNA bank Asia का यही पर located ह सीतापुर जो है largest SC population है बदायू की बात करें तो district है जो share करती है boundary maximum number of districts के साथ बिजनौर जो है highest dam है state का on राम गंगा river मतलब बिजनौर में जो आपकी राम गंगा river है उसमें highest dam है state का UP का इसी के साथ यहाँ पर हमारी UP English GK की जो series है वो यहाँ पर समाथ होती है और अपनी series को हम यहीं पर विराम देंगे next project में मिलेंगे तब तक लगातार जबर्दस तरीके से महनत करते रहिए और एक बात याद रखिएगा कि इमानदारी से honestly किया गया जो hard work होता है वो आपको हमेशा ही hedonism सुख देता है और उसके साथ तफलता तक भी ले जाता है तो इमानदा से लगातार consistent मेहनत करते रहिए आप लोग सफल जरूर होंगे best of luck all the best thank you so much